सैफ अली खान के 60 करोड़ रुपए पचड़े में पड़ गए हैं। सैफ अली खान वैसे भी इन दिनों बहुत विवादों में हैं। उनकी फिल्म आदि पुरुष को लेकर हंगामा मचा हुआ है। फिल्म में उनके रावण वाले गेटअप पर भावनाएं आहत करने का आरोप लग रहा है। इस मामले में सैफ अली खान पर दिल्ली, अयोध्या के बाद बिहार में भी केस दर्ज हो चुका है। लेकिन इस विवाद के बीच अब सैफ अली खान के 60 करोड़ रुपए फंस गए हैं। परेशान होकर सैफ ने इसकी शिकायत दर्ज कराकर केस ठोक दिया है। अमर उजाला की रिपोर्ट के मुताबिक सैफ ने मुंबई के मिड सिटी में सातवें और आठवें फ्लोर पर तीन कमर्शियल अपार्टमेंट खरीदे थे। इस फ्लैट के लिए उन्होंने तिरपन करोड़ चौंतीस लाख रुपए की मोटी रकम दी थी। बिल्डर ने अपार्टमेंट साल 2017 में देने का वादा किया था, लेकिन वो तय समय पर फ्लैट नहीं दे पाया। इसके बाद सैफ अली खान ने बिल्डर के खिलाफ Maharashtra real estate regulatory authority में केस कर दिया और बिल्डर से सात करोड़ रुपए हर्जाना मांगा और उस पर 18% जीएसटी और देने की मांग की। फिर बिल्डर ने अपार्टमेंट 2019 में बनाकर देने की बात कही थी, लेकिन वो इस डेडलाइन पर भी ऐसा नहीं कर पाया। इतना वक्त बीत जाने के बाद सैफ तिलमिला उठे। एक तरफ अब बिल्डर का कहना है कि सैफ अली खान ने ना तो बकाया पेमेंट किया और ना ही अपार्टमेंट लेने में रुचि दिखाई, जबकि उसने फ्लैट तैयार करने के बाद सैफ को इसकी जानकारी दे दी। लेकिन दूसरी तरफ सैफ बिल्डर से सात करोड़ रुपए हर्जाना और 18% जीएसटी मांगने पर अड़े हुए हैं। फिलहाल अभी यह मामला Maharashtra real estate regulatory authority के पास पहुंच चुका है। खबर है कि अथॉरिटी ने दोनों के बीच समझौता किया है। अब इस समझौते से सैफ खुश हैं या नहीं, इस बात की जानकारी नहीं मिली है। एक तरफ जहां आदि पुरुष की वजह से सैफ के ऊपर दिन पर दिन केस दर्ज होते जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनके आगे अब ये 60 करोड़ की मुसीबत पैदा हो गई है। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।